हेलो एबरीबन एक बाइफ फिर से आपका सौगत है हमारे चेनल में इस लेक्शन में हम सौल्ड करने वाल हैं get 2017 में टॉं में जो कोशन आयों है और जो दोनों कोशन कोशन करने वाले हैं इससे पहले कि हम question solve करना शुरू करें मैं आपको पिर बता देना चाहता हूं हम जल्दी live classes शुरू करने वाले हैं यापके 2020 या फिर EAC 2020 की तयारी कर रहे हैं तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी आपके दोस्त हैं यादि वो भी त्यारी कर रहे हैं तो उनके साथ भी share करें तो इसमें हम discuss करने वाले हैं तो सब्सक्राइब करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं जैसा कि पहला question दिया गया है a damping ratio for the viscously damped spring mass system covered by the relation a relation दिया हुए is given by तो damping ratio निकालना है सबसे पहले मैं आपको बता रहेता हूं यह जो equation दी हुई है इसका यह बेशिक फॉर्म लिखे हैं हम तो हम ऐसे लिख सकते हैं m x double dot plus c x dot plus k x is equal to zero जहाँ पर x double dot होता है acceleration x dot होदा velocity और k x x है वो होता है displacement यह आपको ध्यान रखता है क्योंकि c कभी कभी पूछ लेता get में एक पर question आ गया था कि x dot क्या है तो यह होती है velocity ओके तो इस equation को मैंने इस format में लिख लिया आप जैसा कि हम जानते है natural vibration होता है omega n is equal to under root k by m जहाँ पर के होती spring की stiffness m होता है mass तो इटा को कैसे वो damping ratio निकालना है हमको तो एक formula होता है जो आपको याद रखना है यादि आपने regular process की है तो आपको पता होगा इटा omega n is equal to c by m सी में बता चुका हूं डेंपिंग यह जो डेंपर होता है उसका damping coefficient होता है m mass होता है omega n natural frequency होती जिसकी value होती हो देंपिंग डेशियों कि ऐसा कि एक system दिया होगा हमाना कि एक system दिया हुआ हमारे पास एक spring लगी हुई है और उसके साथ एक डेंपर लगा हुआ है और उससे एक mass लगा हुआ है तो यह इस में से लिया हुआ है देंपर का damping coefficient होता है स्प्रिंग की stiffness के होती है तो अब मैं यहां पर value पूट करना श्रू करूंगा टू इटा असप्रम स्प्राइब ओमेगा है कि लिए हुआ कि कैं दो यूए है कि इस इकफिबांगा चालेगा इसफेथो सिवाइघ्युक् videos पाज़क्वा गश्रू करूंगि लीओ यह वाले under root m से यह वाल under root m चले जाएगा तो क्या हो जाएगा c by under root km तो इस 2 को भी मेरल ले आऊँगा तो eta is equal to क्या जाएगा c by 2 under root km तो देखें जिस c upon under root 2 km इसका अंसर हो जाएगा बी उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा तो यह basic equation होती है इसकी कि ओमेगा होता है natural frequency जिसकी unit होती है रेडियन पर सेकेंड यह formula होता है 2 eta omega n is equal to c by m जहाँ पर c होता है damping coefficient इता होता है damping ratio omega n होता ही natural frequency of vibration बांकि यह ऐसा सिस्टम होता है इसमें एक spin होगा damper लगे रहते हैं तो यह इस formula से हम कर लेंगे उम्मीद करता हूं आप उसल में आगाया होगा चलिए next question की तरप सकते है next question दिया हुआ है a mass m is attached to two identical spring having stiffness k pretty spring की stiffness k है as shown in the figure the natural frequency omega for this single degree of freedom system तो इसके लिए हमको क्या निकालना है natural frequency निकालना है देखिए question शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज के लियर कर देना चाहता हूं जब spring series में होती है series में होने का मतलब क्या है ऐसे कि यह एक spring है इसी से दूसरी spring जुड़ी होगी और यहां पर mass लगा होगा तब spring की stiffness के है और इस बाले spring की stiffness भी के है तो total इसकी k1 मान लेते हैं इसकी k2 मान लेते हैं तो resultant spring की stiffness हम कैसे निकालना है यह 1 by k is equal to 1 by k1 plus 1 by k2 इस तरह हम जब parallel में सीरीज में होती है तो इसकी stiffness हम इस तरह निकाल लेते हैं जब इस spring parallel में हो जैसे कि question में दिया गया है एक spring और डूसरी spring यानि कि दोनों ही spring direct end से जुड़ी हो यानि कि mass से जुड़ी हो तो यह हो जाएंगी कैसी यह हो जाएंगा केस पैरलल का पैरलल केस में स्टिकनेस निकालते हैं k is equal to k1 plus k2 तो यहां पर स्टिकनेस कितनी दी हुई है kk दी हुई है तो total resultant stiffness कितनी आजाएगी kk कितनी आजाएगी 2k और हम जानते है है natural frequency omega n is equal to under root k by m और k की value यहां पर कितनी आगए 2k तो इसकी value किया जाएगी 2k by m यह हो जाता है omega n उम्मीद करते हूं आपको समझा आगा होगा इस का answer हो जाएगा चलिए next question की तरब चलते हैं यह तो आपको समझना पड़ेगा सीरीज में connect करते हैं तो इस ट्रिपनेस ऐसे निकालते हैं तो पहला लिए जिश्य में सन होता है और उसके चार्ब प्लानेट चक्कल लगाते हैं तो इसलिए इसको बूला जाता है यह वाले आउटर रिंक को बोला जाता है annual ring कि पैकिए यहां पर लिखा हुआ है आउटर रिंग जिखा हुआ है उन्होंने यह इसको नाम बेरेते हैं विश्य स्कों पूरा रहता है एनुलर ओके तो यह हो जाएगा संगेर यह हो जाएगा प्लानेट लिखा हुआ है जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है यह होती केरियर आर जिससे कि यह संग और प्लानेट कनेक्टेड रहते हैं तो चलिए आगे स्फू करते हैं इसमें दिया हुआ है स्वान इन इसमें दिया हुआ जा संगे रोटेट काउंटर क्लोग बाइस एट हंड्रेड अर्पीम लेंट नमर आप टीथ ऑन दा सन प्लानेट एंड आउटर इंड इस सन में दिया पचास प्लानेट में दिया पचीस और इसमें दिया सोग दा रेशो अप मैंगनीटूट ऑफ दा सॉल्प करते हैं सॉल्प करने के लिए एक टेबल बना लेते हैं जिसमें लिखनेंगे कि आर्म संगेर हो जाएगा प्लानेट हो जाएगा और एनूलर आउटर रिंग इसको ए नाम दे दिया है इसके अलागा इसने कोशन शुरू किया है कि यह वाला फिक्स है आउटर व्क्राइक्शन में तो कॉंतर लॉपवाइस डारेक्शन को माना कि मैंने ले लिया है क्लेस ले रहूं मुद्शित के प्लानेट जब दो ग्यार आपस में होते हैं और अऊटर न्वाटा एन की जब दो ग्यार आउट जब से एक्टरनल ग्यार हो इंडी होती है तो दोनों कि माना कि यह भूमेगा clockwise तो यह भूमेगा anti-clockwise तो पी की direction क्या हो जाएगी minus लेकिन इसमें इसमें टीथ कितने दिये हों है 50 इसमें टीथ दिये हों 25 और एन्वरल में टीथ दिये हों कितने 100 तो पचास पचीस सो दांत हैं इसमें तो यह भूमेगा minus x into इसके जो टीथ आएंगे न इस बाले गयार के टीथ नीचे आएंगे और इस बाले गयार के टीथ ऊपर जाएंगे तो क्या हो जाएगा 50 upon 25 अब यह इससे कनेक्ट है इंटर्नली जब इंटर्नल केरिंग होगी तो क्या होगा तो उनकी डारेक्शन और रोटेशन से होगी तो यह कितना होँएगा minus x इंटू इसको कि लिखेंगे 50 by 25 इंटू 25 divided by 100 और देखिए इतना सब्सक्राइगा अब यहाँ पर क्या लिखना है आर्म की कुछ रोटेशन होगा हो क्योंकि यूट करेंगे तो यह कितना हो जाएगा यह कितना हो जाएगा आइप ox क्यानosph morality टू 2र जाएगा क्योंकि दो घ्र सब्सक्राइण कृद्रा थो इसको मिर्भग दूँगा ऑद न चल अब इन्होंने एक कंडिशन दी हुई है कि जो सने न वो 100 की स्पीट से कितनी किस में घुमड़ा है काउंटर ग्लोग बाइस डारेक्शन में इतना समझ में आ गया आपको तो मैं एक है लिखूंगा y plus x is equal to counter ग्लोग बाइस डारेक्शन को मैं लिखूंगा negative तो कितना है जाएगा minus 100 इतना समझ में आ गया और यहां पर एक और कंडिशन दी हुई है कि जो आउटर आउटर गयर है दा आउटर एनुलन गयर इस फिक्स तो इसको किसके बराबर कर दोंगा 1 y minus x by 2 is equal to 0 तो यहां से मेरे पास क्या रहाएगा y is equal to x by 2 यानिकी x is equal to 2y यह मेरे पास x की value आ गए 2y की time में तो x की जहाँ पर के मैं क्या लिख सकता हूँ 2y या फिर y की जहाँ पर के लिख सकता हूँ x by 2 लिख सकता हूँ तो मैंने क्या किया x की आपकर 2y लिख देता हूँ तो कितना हो जाएगा y plus 2y is equal to minus 100 तो y is equal to क्या है minus 100 by 3 यह किस की speed आ गई है आर्म की speed अब इन्होंने ratio किसका पूछा था मैं नीट्यूप angular velocity of the planet गया तो planet gear की speed मुझे निकाल लिए तो मैं क्या क्या कर दोंगा y minus 2x और हम जैसा की जानते हैं की यहां पर x is equal to 2y लिख दिया तो मैं क्या क्या लिख नूमर y minus 2 into 2y तो कितना जाएगा minus 3y और y की value में हम वैसे ही निकाल चुके हैं तो कितना हो जाएगा minus 3 into minus 100 by 3 तो इसकी speed कितनी आ गई है इसकी speed कितनी आ गई है इसकी speed आ गई है 100 और इसकी speed आ गई है प्लानेट की प्लानेट की speed आ गई है 100 rpm यान की clockwise और जो हमारे पास annular है जो carrier है उसकी speed कितनी आ गई है आर्म केरियर आर्म और बोलते हैं और इसको carrier भी बोलते हैं इसकी speed है हमारे पास minus 100 by 3 अब इन दोनों का ratio निकालना है तो कितना हो जाएगा 100 minus 100 by 3 लेकिन इन्होंने cable क्या पूछा है इन्होंने cable पूछा है magnitude magnitude पूछने का मतलब है कि इसको mode में ले लिए mode में लेने के बाद आप कट करेंगे तो कितना आजाएगा minus 3 और इसको mode से बाहर निकाल लिए तो इसका answer कितना आजाएगा 3 तो इसका answer आजाएगा 3 उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा सबसे पहले हमने यह टेबल बनाई थी इसमें आज से भी शुरूपर करते हैं संधम से भी शिरू कर सकते हैं लेकिन फिक्स रहता है उससे शुरू नहीं करते हैं तो इसकी speed हमने ले लिए कि प्लस-X होगी something something कुछ ते इसके बाद तो कि दिशाएद के तो इसके नाय चाल लिए तो इसकी स्फीड गला दिए कि यहां से कट्पिट करका इस वे हैं इसके बाद condition यहां पर दियो ही थी क्या दियो ही थी कि sun जो है वो 100 rpm से घुम रहा है लिकिना counterclockwise direction में तो इसकी direction counterclockwise direction ले ली और एक और condition दी थी कि जो annular outer ring है वो fix है तो इसको zero किया और यहां से xy का relation निकाल लिया, xy का relation यहां पर put किया, arm की speed निकाल ली फिर हमने xy की relation से y की value यहां, x की value यहां put की जो किया माइनस 3y तो यहां से जो planet है उसकी speed निकाल ली और दोनों का ratio निकाल दिया उम्मीद कर काम अपको sun में आगाया होगा, चलिए next question के दरब चलते है, देखिए अगला question दिया हुआ है, in a crank, slider crank mechanism, the length of the crank and the connecting rod, यह crank की length दी हुए है, यह connecting rod की length दी हुए है, respectively the crank is rotating at an angular velocity of 10 radian per second in counterclockwise direction, the magnitude of the linear velocity of the piston at that instant in the configuration, इस configuration में हमको piston की speed बतानी है, तो सबसे पहले तुम्हें एक अकमब, यह जो fixed link है ना, इसको मैं देदूँ का बनना, यह वाली link हो जाएगी 2, यह हो जाएगी 3, और जो piston है न, वो हो जाएगी 4th link, आपकर ौके अब एक बात समझिये, 1 और तू लिंक यहां पर connected है, जो भी turning pair होती है उनका i-gent task turning यहां कर उता हूं, इसका i-center हो जाएगा 1-2 और 2-3 यहां पर connect है तो फोर यहां पर connect है तो इसका i-center हो जाएगा 3-4 यहां पर लेकिन 4 और 1 sliding pair बना रही है और जो भी sliding pair बनाती है उसका i-center होता है जो sliding हो रही होती है उसके पर्पेंडिकुलर डारेक्शन में यानि कि फिक्स लिंक जहां कहीं भी दिख जाएगी आपको वो पन हो जाएगी तो इसके पर्पेंडिकुलर सेंटर होगा बन फोर अब इन्होंने पूछा है लिनियर बेलोसिटी आप दा पिस्टन निकाल लिया है तो पिस्टन की जो लिनियर बेलोसिटी हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी ओमेगा इन्टू आर आर क्या होगी कोई लिंक की लेंद होगी जो भी आई सेंटर ओमेगा इन्टू आई बन टू और तू फोर आई टू फोर यह पिस्टन की स्पीड हो जाएगी यह आप समझ लीजिए कि अभी मैं आपको बता देता हूं आई बंटू तो आ गया हमारे पास आई बंट फोर हम कैसे निकालेंगे तो देखिए इसा समाझ लीजिए एक सर्क्ल ट्रो कर लीजिए और चार आई सेंटर हैं तो उनको जोईन कर दीजिए और हमारे पास चार लिंग हैं तो आई सेंटर कितने होगे आई सेंटर निकालने का फर्मूला होता है एन n-1 by 2 यानकि 4 into n-1 हो जाएगा 3 by 2 यानकि i center कितने हो जाएगे 6 6 i center कौन कौन से होगे मैं आपको बता रहता हूँ i12 i13 i14 i23 i24 i34 अब आप वो लिमिस सब i2 1 भी तो हो सकता है i21 और i12 i1 होता है i31 और i13 i1 होगा इसलिए यह 6 i center हो जाएगे हमको कौन कौन से पता है 1223 34 जैसा कि आप देख सकते हैं और 14 14 यहां पर जा रहा है infinite पर एक बात और यह जो sliding प्यार होती है न वो उनका i center यहां infinite पर आएगा बन फोर तो इस बन फोर को हम पैट लली इस डारेक्शन में या इस डारेक्शन में shift कर सकते हैं यानि कि इस बन फोर को हम चाहें तो इस बाली link पर कहीं पर भी fix कर सकते हैं हम मान लेंगे कि आई बन फोर यहां पर आ गया समझ रहें ना जो sliding प्यार का i center होता न जो कि infinite पर है उसको हम चाहें तो पैरलली बन फोर यहां पर shift कर लें यहां पर करें आधे कर रहे हैं घ् Egyptian करों कि सब्सक्राय कर सकते हें आइंड ज्था क्यांक निए थागा भुल्ष्थ सिंटर्व ECS निए कुम निए यहाँ पर कहीं परिक्ना रूक्षण कर्सक्त कर्या कि देखा भाता चा año Getting ना उसका से को सब्सक्राइर करें तो जैसा कि मैं हागा था कि हमारे पास एक हाइसेंटर हो जाएगा one two three four हां पास यह भीनक है पिंट कि हमारे बत आइसेंटर हमारे पास 9 है अब हमको निकालना आइसेंटर 13 यान कि 13 हमको निकालना है तो बं से 3 पर कैसे पहुंच सकते हैं 1223 किसी तरह थी पर हम कैसे पूछ सकते हैं से 1443 तो कितना हो जाएका 1443 पहुंच गए हम तो इसको भी जोइन कर दीजिए आइसेंटर 13 हमको 9 है तो जैसे कि हम जानते हैं 1223 को जोइन करना है यान कि 1223 को जोइन करना है इस लाइन को ऐसे करके हम आगे बढ़ा देंगे आइसेंटर यह 23 है यह बंडू है 1443 को हमको जोइन करना है देखिए अब 1443 तो यहां पर infinite कहीं पर होंगे तो यह तो जोइन हो नहीं सकते हैं तो आइसेंटर यहां कहीं जो infinite पर यह जाएंगे यह जोएंगे बहा कहीं जाकर हमको आइसेंटर 139 हो जाएगा इतना समय में आ गया अब हमको एक और आइसेंटर निकाल लाए कितना कौन सा 24 24 24 पर कैसे पहुच सकते हैं तो से 4 पर 2 से 3 3 से 4 तो मैं कैसे लिख दूँगा 2 से 3 पर जाएंगे और 3 से 4 समय रहे हैं 2 से 3 3 से 4 2 से 1 1 से 4 तो कैसे निकाल सकते हैं 2 से 1 और 1 से 4 अब इनको जोहन कीजिए कि और 1 और 1 तो एक हैं मैं पहले बता चुका हूं 1 2 1 4 एक होंगे और 1 4 तो यहां के अफानाइट पर जा रहा था मैंने पहले बता दिया था कि जब ये स्लाइडर स्लाइड होता तो उसके आइसेंडर पॉंट नहीं पर भी सिप्ट कर सकनें तो 1 4 को हमने यहां पर सिप्ट कर लिया पैलली तो 1 2 और 1 4 यहां पर जोइन हो जाएंगे 2 3 और 3 4 2 3 और 3 4 को जोइन करती हो लाइन में लाएंगे तो i 2 4 यहां पर कहीं पर होगा 2 4 यहां पर कहीं पर होगा तो piston की velocity क्या हो जाएगी 1 2 2 4 ओमेगा तो उनको दिया हुआ कितना 10 रेडियन पर सेकेंड जैसा कि आप देख सकते हैं और 1 2 और 2 4 जो आई सेंटर हैं उनके बीच की दूद डिस्टेंस कितनी हो जाएगी 0.1 mm यानकी 1 मीटर पर सेकेंड आ गही है पिस्टन की बेलोसिटी 100 लिखा हुआ 100 mm तो हम थाउजन से डिवाइट कर देंगे तो यह कितना जाएगा 0.1 अब आप सुछ रहा होंगे कि मैंने यह वाली डिस्टेंस क्यों नहीं तो इसको मैं आपको एक स्लाइड में बता देता हूँ एक स्लाइड में बता देता हूँ एक होती है क्लैंस कंस्ट्रक्शन मेथड़ आपके बहुत क्लैंस कंस्ट्रक्शन मेथड होती है इसके एक माना कि यह हमारी crank हो जाएगी यह हो जैएगी connecting lot यहां पर हमारा piston लगा हुआ है और यहां हमारी crank है आप मैं ex-pon name देदूगा U इसको A इसको P नाम दे छिलेगा इसको मैंने नाम दे इधिए B अब क्या करना रएथा हमको velocity इस लाइन को थोड़ा और एक्सटेंड करेंगे और इस बाली लाइन को भी एक्सटेंड कर दीजे तो ये कहीं पॉइंट पी पर जाका मिलेंगे पॉइंट पर जाका मिलेंगे अब यब ऐपी को सेंटर मानते हुए एक सर्कल ड्रो वगर करेंगें तो ये सर्कल कुछिस टायप का है यह होता है क्या निकानने के लिए होता है इक्सलिवर्ट निकानने के लिए हम सर्क्ल ड्रों करते हैं और इसके अलावा क्या करते हैं कि एक पी को ढामीटर मानकर एक और संब्सक लिए का भी होगा एक अब आत हैं कि और सब्सक्राइब तुभ् papasic या ॥क्ट होता है य।भ एक इस निजिए होता है अब मैं क्या होंगा जैसा कि हम जानते ६िंक ओ यह इसकी बैलोशिटिय कुछ इस डिरेक्षिन में होगी इस डारेक्शन में होगी लिंक ओपी की बेलोसिटी इस डारेक्शन में होगी और ये वाली लिंक की डारेक्शन या तो इस डारेक्शन में होगी या इस डारेक्शन में होगी या इस डारेक्शन में होगी क्योंकि जो भी लिंक दी रहती है उसके परपेंडिकुलर रोटेत होगी तो एक आप लोगी तो इस की टारेक्षिन भी याइस डारेक्षिन में होगी स된 हम इस तरह का के चेंडी लिंग ओए के साथ उगा तो इसकी बैसिति उसाथ होगी भाद रहा है अब जब अजय मैं कि रहे जादिए तो यह रहेgebी यह यही रहेंगी न यही रहने वाली और यह वाली एक पी की बेलोसिटी इस डारेक्शन होगी तो यह बन गया एक ट्रेंगल समझना है ना यह बन गया एक ट्रेंगल तो अब मैं इसको छोटे जो ट्रेंगल बनता उसको इसमाल से सो करते हैं इसको सो कर दिया मैंने ओ यह रहेगा ओ यह रहेगा ए यह रहेगा पी तो यह वाली जो बैलोसिटी है यह वाली यह किसकी बैलोसिटी हो जाएगी पिस्टन की यह वाली लिंक की बैलोसिटी कौन से है यह क्रेंक की बैलोसिटी हो जाएगी क्रेंक की और यह वाली जो बैलोसि मनजने की कोशीश करना हुआ, यह यह आ है ना है जैसा कि मैं इन अभ마 बता है ठाथा कि इसके पर्पेंडिकूर गाला इसकी वेयल खोती होगी है, जैसे कि ब्रप्रैंकिंक अब मैं क्या लिकूंगा ब B B B A अपॉन O P लिखूंगा B B B B A अपन लिखूंगा क्या लिखूंगा A B A B B B अपन लिखूंगा O P अब आप यहाँ देख सकते हैं जो B VeloCity है B B VeloCity है वो किसकी VeloCity है पिस्टन की और उसके अपन में मैंने क्या लिखा है O P O P यानि की यह वाली डिस्टेंस लिए है समझ रहा है ना और यह सब बरावर होते हैं O M E G क्रेंक के बरावर इतना आपको ध्यान रखना है VeloCity of A यानि की क्रेंक की VeloCity divided by O A VeloCity of B A यानि की Connection Road की VeloCity upon A P with respect to Crank और Piston की VeloCity तो यह वाली लिंक है ना यह वाली length यह इसके अपन में आजाएगी और यह बरावर हो जाएगे O M E G क्रेंक के Same case Same Case हमने डिस्कस किया था Question में अब आप यहाँ देखिए हमने क्या किया था कि यह वाली जो डिस्टेंस है ना यह हो जाएगी O P O P यह हो जाएगी ना हमारी O P जो कि क्या हो जाएगी जो पिस्टन की VeloCity दी होई है upon O P इसी गट्टू हो जाएगा Omega Crank तो इस question में इसलिए हमने यह वाले Eye Center के बीच की distance मालूम की थी उमीद करता हूँ आप उस समझ में आगाया होगा देखिए एक question दिया हुआ है A gear trends on in the figure consisting of a PQRS gear gear Q & R mounted on the same shaft same shaft का मतलब यह है कि gear Q & R की जो speed है यानि कि number of RPM है वो SAM रहने वाले है क्योंकि यह A की soft for mounted है यानि कि यह कुछ इस तरह होगा क्या ही ऐस, यह ऩानि कि is, तरह होगा कैसे होता होगा 3D में यह इस तरह होगा इस से यह वाला gear cosìchen टों यानि कि यह होजाएगा V यह होजाएगा Q और इसी smart पर इसी smart पर यह R वाला gear R से connect होगा S आक कि लेकिन compound gear मतलब कि मासा ग़नेयर ikisad park दो गयांन है इतना सुर्म में आ गया एक बात कर अध्यान रखिए के अब होतार गयर माना कि यह मान लेते हैं कियार को बड़े G से सो कर देते हैं स्मौल को छोटे Fいき जी से सो कर देते ने बड़े sos का डाईमिटर जादा होगा छोटे डियर तो नमर पीजाता हो जाएंगे लेकिन जिसका डायमेटर जादा होगा उसकी कि इतना आपको ध्यान रखना तो यह आपको रिलेशन ध्यान में रखना है चलिए कोशन करना शुरू करते हैं करना सुरू करते हैं जैसा कि इन्होंने दिया हुआ किया दिए हुए P Q RS पर T 24 45 30 80 24 45 30 और 80 इसके अलावा गियर P का RPM भी दिया हुआ यहनोंने कितना दिया हुआ 400 आ दिया जैसा कि मैंने आपको बता दिया और जिस पर T जाद होंगे इसकी कि Speed कम होगी मैंने बता दिया तो यह वाले रिलेशन हम योज़ करने वाले को यानि कि TP upon TQ is equal to इसकी Speed कम होगी यानि कि Speed opposite होगी तो Speed यहाँ पर पर जाएगी 400 और इसकी इस स्पीड हमको निकालना है यानि कि n क्यों हमको निकालना है टीथ on p पर कितने दिये हुआ है 24 और q पर कितने दिये हुआ है 45 इन्टू 400 इस इकॉल टू कितना जाएगा इस पीड और क्यू लेकिन यही स्पीड रहने वाली किसकी आर की इसमें तो कुछ भी नहीं करना है है आर को तुम इन्हेंनों मेंसेज छोड़ दिया विश डारेक्ली कनेक्ट कर दिया डारेक्ली आपको यह करना है सिंप्ली बता रहता हूं आ एन पी अपॉन एन एस इस इकॉल टू अब यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो अब भी ऊपर है तो नमर घींथफी इस पर जाना होंगे जैंड़ से बारść है तब नमर उप टीथ स्पीट यजिदा है तो टी यह चाल-पॉजिट होंगे इसका और वो जाटए अब हमको इस्पीट दी है पीगी 400 अपन एनेस तो एनेस कहां से आजाएगा 800 अपन एक टी इंटू 24 तो एन की स्पीट कितनी आजाएगी तो एन की स्पीट कितनी आजाएगी ns की 120 सिंपन्द क्योंकि एक ही गयर पर माउंट है मैंने यह बता दिया कंपाउंट साफ ऐसे होती है लेकिन इस केस में यह यहीं पर माउंट है और इतना साम में नहीं आया हो तो मैं एक बार फिर से समझा देता हूं जैसा कि हम निकाल चुके है स्पीड आफ क्यू की ज्यादा जाएंगे तो यह कितना हो जाएगा एक्टी अपों एनक्यू के टीथ कितने 45 यहां पर आजाएगा कि इतना समझ में आ गया इस पी निकाल दीए एस की तो एनक्यू की बैलिव अल्रेडी हम निकाल चुके तो एनक्यू की बैली यहां पर पुट कर दीजे 24 इंट कितने टाइम जाएगा फाइप नाइप और तो एनस इधार आ जाएगा तो कितना हो जाएगा 24 इंटू 5 इस इकूर्ट टू एनस तो एनस इसके टू क्या आ गया 120 सिंपल समय आ गया तो यह डारेक्टी हम निकाल सकते हैं उम्मीद करने आपको यह पसंद आया होगा और रि इसी 2020 के लिए तो आप सब्सक्राइब पर हैं चैनल और अपने दोस्तों के भी बताएं इसके लावाए यह था पार्ट बन पार्ट टू किसी और लेक्शन में डिसकस करेंगे थैंक्यू थैंक्स पर वाच